ओम शांति। सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा संगम युग पर आकर ऐसे कर्तव्य करते जो इस संसार की कोई भी आत्मा, धर्मात्मा, देवात्मा या महान आत्मा कर नहीं सकती। जब शिव पिता इस धरा पर आते हैं तो आकर पूरी सृष्टि को नया बनाते, पतित आत्माओं को पावन बना देते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 23 फरवरी 2022 के महावाक्यों को। आज के मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा, सत्य, ज्ञान सूर्य, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर, बेहद का बाप, क्रिएटर, अमरनाथ, गॉडफादर, सर्वशक्तिमान, ज्ञान का सागर। Aaj ki Murli के अनुसार हम बच्चों के टाइटल्स इस प्रकार हैं। सजनिया, ब्राह्मण चोटी, मीठे मीठे बच्चे, सिकीलधे बच्चे, ब्राह्मण ब्राह्मणियाँ, पार्वतियाँ, श्रेष्ठ भाग्यवान, ईश्वरीय फैमिली, स्वदर्शन चक्रधारी, गॉड फादरली चिल्ड्रन। Aaj ki Murli के अनुसार गायन इस प्रकार हैं। तुम मात पिता हम बालक तेरे, ज्ञान सूर्य प्रगटा अज्ञान अंधेर विनाश, पतित पावन सीताराम, चढ़ती कला तेरे भाने सर्व का भला, आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला दलाल। भ्रकुटी के बीच चमकता है अजब सितारा, जो साहिबानु रखता है प्यारा। सर्वशक्तिमान पिता का ऐसा कौन सा धंधा है जो इस संसार की कोई भी मनुष्य आत्मा कभी कर नहीं सकती। श्रीमत देना, सारे विश्व को नया बनाना, पावन बनने की शक्ति देना, पतित आत्माओं को पावन बनाना। Aaj ki Murli के अनुसार कॉन्ट्रास्ट की बातें। वह है रावण राज्य, यह है राम राज्य। माया हार खिलाती, बाप जीत पहनाते। यह है आसुरी सृष्टि, सतयुग है ईश्वरीय सृष्टि। सतयुग है ब्रह्मा का दिन, कलयुग है ब्रह्मा की रात। बेहद के बाप से बेहद का सुख मिलता, हद के बाप से हद का सुख मिलता। क्या होने से क्या होता है? ईश्वर व प्रभु कहने से रस नहीं आता। विकर्म शुरू होने से वाम मार्ग में जाते हैं। जब हम बच्चे गिरते हैं, पावन राजाएं पतित बन जाते हैं। रावण राज्य शुरू होता है तो लड़ाई आदि भी शुरू होती है। जब अपने को बच्चा समझते तब वर्षे की खुशबू आती है। हम प्यार से कहते हैं मीठे बाबा, तो मुख में रस आ जाता है।
बाबा को याद करो तो याद का घृत भरते भरते आत्मा दीवा जग जाएगा। किस किस की महिमा अपरम अपार है? भारत, रचना और शिव बाबा की। हमें किन बातों की धारणा करनी है? सदा ज्ञान सोझरे में रहना है, याद से आत्मा को सतोप्रधान बनाना है, ड्रामा को बुद्धि में रख स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, आत्मा रूपी दीपक को सदा जागृत रखने के लिए याद का घृत डालते रहना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम आत्माओं को ऐसी दुनिया में जाना है जहां हम सदैव ही आत्माभिमानी होते हैं। उसका अभ्यास अभी करना है, जिसके लिए इस आत्मा रूपी दीपक में याद का घृत निरंतर डालते रहें। और साथ ही साथ बाबा ने जो आज हमें इतने सारे टाइटल्स दिए हैं उसमें से विशेष स्वदर्शन चक्रधारी इस टाइटल को बुद्धि में रखें, जिसके लिए ड्रामा की स्मृति सदा रहे। ओम शांति।